Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ दो कच्चे आलू से बनी हुई बहुत ही यम्मी और टेस्टी स्नैक्स की रेसिपी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। आप इसे शाम के चाय के साथ या फिर हल्की फुल्की भूखों में खा सकते हैं। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने दो कच्चे आलू लिया है, साथ में एक प्याज, दो से तीन हरी मिर्च, पाँच से छः कलियाँ लहसुन। इसे हम क्या करेंगे, मिक्सर जार में डालेंगे। तो सबको मिक्सर जार में डालें। अगर आपको अदरक पसंद हो तो आप इसमें एक इंच अदरक भी ले सकते हैं। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और हम इसका स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, एक बाउल में एक कटोरी चावल का आटा लेंगे, आधी कटोरी सूजी लेंगे। अब हम इसमें स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे, साथ में हम इसमें आधी चम्मच जीरा डालेंगे। अब हम इसमें आधी चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर और हमने जो पेस्ट तैयार किया था आलू और प्याज वाला वो डाल देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसे मिक्स कर लेते हैं। तो इसे हल्का सा पहले मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और हम बैटर को तैयार करेंगे। तो ये बैटर हमें बहुत ही ना ज़्यादा गाढ़ा चाहिए ना ही ज़्यादा पतला चाहिए, मीडियम बैटर को रखेंगे। तो एक बार हम अच्छे से इसे मिला लेंगे ताकि इसमें लम्स ना बचे। तो देख सकते हैं बैटर हमारा तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। तो यहाँ पे हमने एक चम्मच तेल डाला है, इसे हम मिक्स कर लेते हैं। तेल डालने से ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और टेस्टी भी। तो बस बैटर हमारा तैयार हो गया है। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई चढ़ा ली है, कढ़ाई को गर्म कर ले। अब हम इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। तो ये देखिए तेल गर्म हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, हम बैटर को डालेंगे और बैटर डालने के बाद इसे हम चलाते रहेंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाना है हमें। तो इसे लगातार चलाते रहें क्योंकि ये बहुत ही जल्दी चिपक जाता है। तो इसे तब तक हम चलाएंगे जब तक कि ये डो के तरह तैयार ना हो जाए। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तीन से चार मिनट में ये डो की तरह तैयार हो जाएगा।
तो ये देखिए, बेटर जो है डो के फॉर्म में आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और हम इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो बस देख सकते हो ये कितने अच्छे से तैयार हो गया है। तो अब हम इसे बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, हल्का सा हाथों में तेल लगाएंगे और हम इसे कोई भी मनपसंद शेप में बना लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे टिक्की की तरह बना रही हूँ। तो ये देखिए ये बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है। तो ऐसे ही सबको हम बना के तैयार कर लेंगे। आप इसे अपने मनपसंद शेप में बनाइए जैसा आपको पसंद हो। तो यहाँ पे मैंने इसे टिक्की की तरह बनाया है। तो ऐसे सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, तेल गरम होने के लिए रख देंगे। तो तेल गरम हो गया है, तेल अच्छा सा गरम होना चाहिए। और एक एक नाश्ता को हम इसमें डालेंगे। एक बार में जितना कढ़ाई में आए उतना डालें और इसे हम दो मिनट के लिए एक तरफ से सिकने देंगे। तो ये देखिए दो मिनट हो गया है, नीचे से इसका कलर अच्छा सा आ गया है। तो अब हम इसे पलट देते हैं। ध्यान रहे तेल अच्छा सा गर्म होना चाहिए, अगर तेल गर्म नहीं होगा तो ये टूट जाएगा। और इसे पलटने में जल्दबाजी ना करें, जब ये नीचे से सिक जाए तभी पलटे। तो इसे हम ऐसे ही एक से दो बार पलट पलट के गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, गैस को स्लो कर लेते हैं। स्लो आंच पे इसे फ्राई करेंगे ताकि अंदर तक ये पक जाए। तो बस नाश्ता हमारा बनके तैयार है। देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया इसमें। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं और ऐसे बचे हुए नाश्ता को हम तैयार कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करना है। तो बस आलू का ये नाश्ता बनके तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में। आप इसे शाम के चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।